इस समय देश में कोरोना महामारी चरम पर हैं वहीं दूसरी तरफ देश का माहुल खराब करने से कुछ विवादित संथ अब भी बाज नहीं आ रहे हैं एसे ही एक विवादित संथ स्वामी यती नर सिंगा नंद ने पिछले दिनों इसलाम धर्म के पेगंबर हज़रत मौमद सहाब के खिलाफ एक बयान दजारी किया था उस बयान में उन्होंने काफी विवादित बाते कहीं जिससे देश भर में मुश्लिम समाज में खासा आक्रोश है लेकिन समाज का हर तबका उनके इस बयान का विरोध कर रहा है एसा ही एक युवा अधिवक्ता जोलन सिन चोहान इंदोर में सामने आए और उन्होंने डियाईजी आफिस पहुचकर अपनी शिकायक दाज की उन्होंने कहा कि देश में सभी मिलजूल कर रहते हैं देश की सलस्क्रती अनेकता में एकता की है एसे बयान देने वाले सादू संतों के खिलाफ सक्त कारवई होना चाहिए उन्होंने कहा किसी भी समाज के किसी भी समुदाय के व्यक्ति को किसी भी समाज के खिलाफ कुछ भी कहने का अधिकार नहीं है जी देखें अभी कुछ दिनों पहले मैंने जो महंत हैं दासना मंदिर के स्वामी यती नरसिंगानंत उनका एक बयान मैंने देखा और बयान देखते ही साथ मुझे बहुत दुख हुआ क्योंकि आप सब जानते हैं कि जैसा कॉरोना काल चल रहा है अभी देश में और इस सम समुदाय के जो धर्म गुरू हैं उनके बारे में उन्होंने बहुत ही अपशब्दों का प्रयोक किया और मुझे ये देखकर बहुत अचंबित हुआ कि क्योंकि महंत जी एक बहुत ही गौरफ शाली और प्रतिभाशाली पोस्ट पे बैठे हुए हैं एक हिंदू समाज के तो वजाए कि वो एक यग एक अनुष्ठान या कोई ऐसी पूजा करवाते जिससे पूरा संपूर मानव समाज जो है वो इस कोरोना की महामारी से जो है निजात पा सके इसकी जगे उन्होंने एक किसी विशेश समुदाय के जो धर्म गुरू हैं उन्होंने लांचन लगान उनको अच्छे संसकार देने के लिए कर सकते थे पर उन्होंने इसका उपयोग मेरे हिसाब से मेरी दृष्टी में गलत से किया है और यह बात मुझे अच्छी नहीं लगी मैं एक खुद मैं एक हिंदू हूं और मेरा दोस्त है मेरे कई दोस्त मुसल्मान है कई दोस्त पास ना मंदिर के उसको गलत तरीके से लोगों में दुश्मनी भढ़काएं वो भी इस संकट की घड़ी मुझा तो मांग F.I.R की मैंने जो महंद जी हैं उनके अगेंस्ट मैंने अभी एक कम्प्लेंट फाइल करी है इंदौर D.I.G. सर के पास इसमें I have requested him to book him under section 153A which is promoting animity between different caste, relating caste, place of birth and sex and such imputations which is prejudicial to national harmony and section 153B of IPC, section 295A of IPC which is malicious comment regarding insulting particular religion and section 505 KB request kariya which is conducting making imputations and conducting public to mischief.